हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है my loving India. तो तो फिर चलिए आज मैं शुरू करता हूँ आपको एलआईसी की एक बेहद ही शानदार स्कीम के बारे में जिसका नाम है LIC JEEVAN UMANG पॉलिसी। इस स्कीम की बहुत ही बड़ी खासियत है कि इसमें मिलने वाला सालाना 8 परसेंट का रिटर्न, जो आपको कोई भी स्कीम, वो चाहे बैंक की हो या फिर पोस्ट ऑफिस की हो, आपको कोई भी इस तरह का 8 परसेंट का गारंटीड सेफ और सुरक्षित निवेश का ऑप्शन आपको और गारंटीड रिटर्न वाला कहीं नहीं मिलेगा। इसमें एलआईसी आपको देती है GUARANTEED LIFETIME 8 परसेंट का सालाना सम एश्योर्ड का पेंशन, सम एश्योर्ड का 8 परसेंट का जो है पेंशन। मतलब इसमें आपको गारंटीड 8 परसेंट का मूल बीमा धन का सालाना हर एक साल पेंशन मिलता है, वो भी आजीवन भर जब तक कि आप जीवित रहते हैं। इस पॉलिसी की कवरेज 100 साल तक होती है, मतलब 100 साल तक जब तक आप जीवित रहेंगे तब तक आपको एलआईसी आपको हर एक साल आपके सम एश्योर्ड का 8 परसेंट पेंशन देती रहेगी और आपके डेथ के बाद नॉमिनी को एक मुश्त जो कि एक मुश्त जो कि बोनस जो आपको जो है जनरेट हुआ है एलआईसी की तरफ से हर एक साल डिक्लेयर की जाती है, वो एक मुश्त रकम आपके नॉमिनी को मिल जाती है। इस पॉलिसी में आपको जीरो से लेकर के पचपन साल तक की एज की जो है क्राइटेरिया होती है, यानी कि इस पॉलिसी को आप जीरो साल के बच्चे से लेकर के पचपन साल तक के उम्र के कोई भी व्यक्ति ले सकते हैं। लेकिन इसमें कुछ जो है कंडीशंस हैं बच्चे के लिए कि अगर वो जीरो साल का है या फिर पाँच साल का है या फिर दस साल का है तो उसके लिए जो है प्रीमियम की जो जो टर्म होगी, प्रीमियम पेइंग टर्म, वो होगी तीस साल। यानी अगर कोई चाइल्ड जीरो वर्ष का जन्म है, उसका डेट ऑफ बर्थ अगर यदि जीरो साल से अगर यदि शुरू होता है, अगर बच्चा एक महीने का है, दो महीने का, छः महीने का है, उसके नाम अगर आप यदि इस पॉलिसी को लेते हैं तो उसको तीस साल तक इस इस पॉलिसी में प्रीमियम पे करना होगा। और यदि कोई व्यक्ति जो कि 18 साल का है, उसको अगर यदि चाहिए कि उस, उसके लिए जो है प्रीमियम पेइंग टर्म होगा 15 साल होगा, 20 साल होगा, 25 साल होगा और 30 साल, यानी कि चार मोड ऑफ प्रीमियम पेमेंट हैं। तो 18 साल के व्यक्ति के लिए 15 साल तक का ही प्रीमियम पेइंग टर्म होता है, यानी कि 15 साल तक आपको प्रीमियम देना पड़ता है। उसके बाद में आपको लाइफ टाइम 15 साल के बाद GUARANTEED 8% YEARLY PENSION आपके अकाउंट में दे दिया जाता है सालाना। लाइफ टाइम यानी 100 इयर्स तक का ये जो है पॉलिसी की कवर चलती रहती है, चलती रहती है। जैसे मान लीजिए इसको एक एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं कि अगर आपने 10 लाख रुपए का मूल बीमा धन लिया है और आपने 15 साल का प्रीमियम पेइंग टर्म चुना है तो आपको 15 साल तक जो है प्रीमियम भरना होगा और 15 साल के बाद में 10 लाख का 8% यानी कि 80,000 रुपीज़ हर एक साल लाइफ टाइम जब तक आप जीवित हैं तब तक आपको गारंटीड मिलता जाएगा। और आपके डेथ के बाद में नॉमिनी को एक मुश्त रकम जो कि 60 लाख से 70 लाख रुपीज़ जो कि बोनस जनरेट होता है प्रति थाउजेंड में 65 रुपीज़, जी हाँ 65 से 70 रुपीज़ पर थाउजेंड में LIC bonus rate declare करती है। जब तक आप जीवित रहेंगे तब तक आपको वो जनरेट होते जा होते रहती है और डेथ के बाद में आपके नॉमिनी को एक मुश्त मिल जाता है। उसके बाद ठीक इसी तरह से आपको 20 साल का का अगर यदि प्रीमियम पेइंग मोड अगर आप चुनते हैं तो आप तो आपको 20 साल तक का आपको जो है प्रीमियम पे करना पड़ता है। 25 साल में यानी कि 25 साल तक आपको प्रीमियम पे करना पड़ता है और उसी तरह से 30 साल तक वाले में भी। अब इसमें एक और खासियत है कि डेथ का जो कवर होता है इसमें आपको एक्सीडेंटल डेथ और नेचुरल डेथ कवर अलग से दिया जाता है। जैसे अगर मान लीजिए आपने 10 लाख का मूल बीमा धन चुना है तो आपको एक्सीडेंटल डेथ बनता है 20 लाख रुपए, यानी कि मौत अगर एक्सीडेंटल डेथ की वजह से हुई, एक्सीडेंटल यानी कि बाय रोड एक्सीडेंट भी हो सकता है या फिर किसी तरह का कोई भी कैजुअलिटी के रूप में भी आपकी डेथ हो सकती है, तो आपको उसमें 20 लाख यानी कि मूल बीमा धन का 20 लाख रुपए आपके नॉमिनी को मिल जाता है। ये होता है extra extra life insurance cover, extra benefit जो कि एलआईसी फ्री में चलाती है। और नेचुरल डेथ के केस में आपको 10 के 10 लाख यानी कि बेसिक सम एश्योर्ड के ही बराबर आपको आपके नॉमिनी को मिलता है। ये भी फ्री में ही एलआईसी आपके कवर आपको कवर करती है। इस पॉलिसी में कोई भी लेडीज़ हो या जेंट्स हो, 18 साल के भी कोई भी व्यक्ति आराम से इस पॉलिसी को ले सकते हैं। इस पॉलिसी को लेने से एक और जो है खासियत, एक जो है खास बात आती है दोस्तों कि इसको कोई सर्विस करने वाला ही इंडिविजुअल हो, जैसे कोई गवर्नमेंट सेक्टर में काम करता हो, कोई जॉब वाला ही आदमी हो, ऐसा ऐसा नहीं है कि सिर्फ वही ले सकता है। इसको कोई भी सेल्फ एम्प्लॉयड या फिर बिजनेसमैन वगैरह कोई भी इसको ले सकते हैं, कोई भी इसको ले सकते हैं। अब इस स्कीम की हम एक और खासियत के बारे में बात, बात करना चाहते हैं।
वो है इस पॉलिसी की जो है आपको हर एक साल जितना आप जो है इनकम टैक्स आईटीआर के का जो है रिटर्न जो आप दिखाते हैं, जो आप आईटीआर भरते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में, उसमें हर एक साल डेढ़ लाख तक का इन्वेस्टमेंट में आपको इनकम टैक्स एट एट्टी सी के तहत I T R eighty C section eighty C के तहत आपको डेढ़ लाख तक की आपको इनकम में छूट मिल जाती है, टैक्स में रिबेट मिलता है, इसमें टैक्स में आपको रिबेट मिलता जाता है। उसके बाद इस स्कीम में एक आपको खासियत ये भी है कि बच्चों के लिए अगर आप अभी से अपना रिटायरमेंट प्लानिंग करना चाहते हैं और साथ ही साथ अपने बच्चों के लिए भी कुछ रकम छोड़ के जाना चाहते हैं तो उनके लिए भी आप ये ले सकते हैं। जैसे मैंने पहले आपको जो है बताया, इसको जो है कंफर्मेशन दिया कि जीरो साल का बच्चा से लेकर के आपको जो है दस साल पंद्रह साल के बच्चे के लिए अगर आप लेते हैं तो उसके लिए प्रीमियम पेइंग टर्म अलग हो जाता है, यानी उसके लिए चेंज हो जाता है। वो वो होता है कैसे, अगर मान लीजिए आप एक साल के बच्चे के लिए अगर आप इस पॉलिसी को लेते हैं तो उसके लिए जो है प्रीमियम पेइंग टर्म जो होगा वो होगा तीस साल का, यानी कि आपको तीस साल तक उसके लिए प्रीमियम पे करना पड़ेगा, उसके बाद ही उसको पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और प्लस नॉमिनी के नाम जितना भी वो जितने साल तक जिंदा रहता है, जितने जिस दिन से उसने पॉलिसी दिया है उस दिन से लगातार उसको बोनस उसके पॉलिसी में ऐड होती जाती है और वो उसके नॉमिनी के नाम वो जो है आपका बोनस जो कि 40 लाख, 50 लाख, 60 लाख या आपके जो है सम एश्योर्ड पे डिपेंड करता है। और बोनस रेट पर, बोनस रेट इसमें सबसे ज़्यादा है। एलआईसी हर एक साल इसको डिक्लेयर करती है सिक्सटी फाइव रुपीज़ पर थाउजेंड पे, यानी 65 से लेकर के सेवेंटी रुपीज़ पर थाउजेंड पे ये होल लाइफ कवर आपको कवर करता है। 100 साल तक का कवरेज के साथ में यह एलआईसी की एक शानदार स्कीम चलाई जा रही है। तो इतने सारे खूबियों के साथ में ये जो है पॉलिसी आती है। और एक और खासी खासियत है इस पॉलिसी की कि ये जो है पॉलिसी पूरे दो दो पीढ़ियों तक, यानी कि पूरे दो जनरेशन तक जो है कवर करती है। यानी अगर आप इस पॉलिसी को लेते हैं तो ये आपका भी जीवन को चलाती है और साथ ही साथ आपके आने वाले जनरेशन जो आपके बाल बच्चे हैं उनके लिए भी ये एक बड़ा ह्यूज अमाउंट, एक बड़ा जो है ह्यूज कॉर्पस जो है क्रिएट कर देते हैं। एकदम फुल्ली जो है टू जनरेशन तक का कवर फुल जो है करती है, यानी कि दो जनरेशन तक के पेंशन का समाधान कर देती है। अगर आप लोग चाहते हैं कि अभी से एक एक अच्छा रिटायरमेंट प्लानिंग, फाइनेंशियल प्लानिंग जो है किया जाए, तो आप इस स्कीम के साथ में गारंटीड जा सकते हैं और इस स्कीम का फ़ायदा ले सकते हैं। आप इसको ऑनलाइन जो है प्रीमियम पेइंग भी जो है कर सकते हैं। आजकल L I C by cheque, by online, by cash वगैरह जो जो पहले चलता था कि बाय कैश बाय हैंड के थ्रू या फिर किसी प्रीमियम पॉइंट में जा कर के आप जो है जमा कर सकते थे। आजकल वैसा भी नहीं रह गया है। आजकल आप बाई चेक के साथ, बाई चेक भी आजकल ओल्ड फैशन भी हो, हो चला है। आजकल ऑनलाइन जो है LIC online premium paying app के सहारे आप उसको उसको लॉन्च जो है कर चुकी है, जिसके सहारे आप एलआईसी के सारे के सारे पॉलिसीज़ का का जो है प्रीमियम आप भर सकते हैं। साथ ही साथ बाय डेबिट कार्ड, फ़ोन पे और जो है पेटीएम के भी माध्यम से आप इसको जो है प्रीमियम भर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इतनी सारी खूबियों के साथ में ये जो है एक कंप्लीट पैकेज है, न सिर्फ आपके फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए बल्कि आपके आने वाले जनरेशन्स के लिए। ये आपके आपके साथ साथ आपके बच्चों के लिए भी ये एक शानदार पॉलिसी है, एक शानदार स्कीम है जो आप ही को नहीं आपके लाइफ को भी कवर करती है, साथ ही साथ आपके आने वाले जनरेशन यानी आपके जो है चाइल्ड हैं उनके भी लाइफ के लिए एक ह्यूज अमाउंट, एक ह्यूज कॉर्पस जो है क्रिएट करता है, वो भी गारंटीड सेफ मोड में, यानी कि सुरक्षित गारंटीड इन्वेस्टमेंट के साथ में। आज जहाँ पे बैंक्स और पोस्ट ऑफिसेज जहाँ पे फाइव परसेंट फोर परसेंट तक जो है इंटरेस्ट रेट पर चली आ गई है, उन्हें चल वो जो है पहुँच चुके हैं। यहाँ पे साथ ही साथ आपको गारंटीड रिटर्न आप किसी म्यूचुअल फंड या फिर एसआईपी, कोई शेयर मार्केट्स में आपको गारंटीड और सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट नहीं मिलता है, मार्केट के रिस्क कवर के साथ में वो सब आता है, लेकिन आप उसके तरफ न जा कर के एलआईसी की शानदार गवर्नमेंटल स्कीम 8% गारंटीड और सेफेस्ट यानी कि एक सुरक्षित गारंटीड इन्वेस्टमेंट की तरफ आप जा सकते हैं, जो कि ये आपको एलआईसी की जीवन उमंग पॉलिसी में आपको मिलता है। तो फ्रेंड्स, आपको अगर ये जानकारी बहुत अच्छी लगी तो मेरे इस वीडियो को सब्सक् लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में आप जैसा आपको अच्छा लगे इस इंफॉर्मेशन यानी फाइनेंशियल प्लानिंग की जानकारी को आपको जो है कैसा लगा, आप उसके बारे में जो है कमेंट सेक्शन में आप कुछ कमेंट्स भी दे सकते हैं। और हाँ, अगर आप नए हैं मेरे इस चैनल में, अगर आपको और भी बहुत अच्छी फाइनेंशियली एलआईसी की तरफ से चलाई जाने वाली नए नए स्कीम्स, गवर्नमेंटल पेंशन स्कीम्स के बारे में जानकारी अगर आप चाहते हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अंत में मैं मैं जैसा हमेशा कहता हूँ कि लाइफ के साथ भी और लाइफ के बाद भी एलआईसी है हर पल आपके साथ। Thanks.